Welcome to fake share market. आज रेल विकास निगम लिमिटेड ने एक बड़ी अनाउंसमेंट की है। अनाउंसमेंट ये है कि अब वह डिविडेंड दे रहे हैं। आपको मैं बताना चाहूँगा डिविडेंड क्या होता है। डिविडेंड एक प्रॉफिट का हिस्सा होता है। वह डिसीजन लेता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ मैनेजिंग डायरेक्टर जो रहते हैं उनसे पूछ के यह डिसीजन लिया जाता है कि हमारी कंपनी अच्छा प्रॉफिट कमाई है तो हम कुछ हिस्सा हमारा शेयर होल्डर को बांट दी जाए। और कंपनी डिविडेंड कितने रुपए का दे रही है? कंपनी एक रुपये पैंसठ पैसे का डिविडेंड दे रही है। एक रुपये पैंसठ पैसे का डिविडेंड दे रही है और चौंतीस रुपया शेयर प्राइस है। मात्र चौंतीस रुपये शेयर प्राइस पर आपको एक रुपये का डिविडेंड मिल रहा है और यह एक सरकारी कंपनी है और इसका मार्केट कैपिटल सात हज़ार रुपये है। और आइए अब कुछ कंपनी के कैपिटल और फंडामेंटल को चेक किया जाए। तो आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे कंपनी का टुडे हाई है पैंतीस रुपये बीस पैसे, टुडे हाई है पैंतीस रुपये बीस पैसे और वीकली हाई बावन का है चौवालीस रुपये, ठीक है। और आपको कैपिटल मार्केट दिख रहा होगा बहत्तर सौ रुपये, बहत्तर सॉरी आपको कैपिटल मार्केट दिख रहा होगा सात हज़ार दो सौ करोड़ रुपए का। और इसका इंटरप्राइज वैल्यू क्या होता है आपको बताना चाहूँगा। डेप्ट कंपनी का टोटल क्या है, ग्यारह हज़ार करोड़ की कंपनी अगर आप खरीदना चाहो तो ग्यारह हज़ार करोड़ की कंपनी आएगी। और कंपनी के टोटल ऑफ शेयर्स कितने हैं, दो सौ आठ करोड़, ठीक है। और कंपनी की सबसे नेगेटिव पॉइंट, अब कंपनी के नेगेटिव पॉइंट ढूंढेंगे, पी रेशियो डाउन है, पी बी वी रेशियो कम है और फेस वैल्यू, ठीक है। और कंपनी डिविडेंड देती है और कंपनी की डेप्ट, आपको अब यह डिसीजन लेना है कि कंपनी का डेप्ट तो ज़्यादा है, पाँच हज़ार नौ सौ उन्नीस करोड़ रुपए का कंपनी का डेप्ट है। और कंपनी के प्रमोटिव होल्डिंग आपको दिख रहे होंगे सेवेंटी एट परसेंट है, यह अच्छी बात है। और ईपीएस कंपनी एक साल में पाँच पॉइंट आठ परसेंट का दी है परसेंट, मतलब एक साल में पाँच रुपया कंपनी को कमा के दी, मतलब एक शेयर पे पाँच रुपया मिला है रिटर्न सबको। कंपनी का सेल्स ग्रोथ भी सही है, आरओई रिटर्न ऑफ इक्विटी उनतीस परसेंट का मिला है आपको। कंपनी के प्रॉफिट ग्रोथ भी।